चिंकी, जा बिटिया, बस साफ़ कर दियो। आज बस चलाकर पैसा कमाएँगे। बस चलाने जाओगी अम्मा? तब तो मैं आती हूँ बस साफ़ करके। तू बैठे बैठे मुँह का ताक रहा है। जाइयो, चिंकी का मदद करियो जाकर।
ठीक है, जाता हूँ।
भैया, तू भी आ गया।
हाँ सोचा तेरी मदद कर दूँ। मैं बस रगड़ता हूँ।
भैया, उधर रगड़, देख उधर भी गंदा है।
तू मुझे मत बता, अपना काम कर। बढ़िया है मुझे बताने वाली।
वाह, बस तो एकदम चमक गया, बिल्कुल नया जैसा। अरे वाह, तुम दोनों ने तो बस को एकदम नया जैसा बना दियो। चलियो, अब बस चलाकर पैसा कमाने चलतो हैं। हाँ चलियो अम्मा।
अरे बस रोकियो रोकियो। कहाँ जा रहा है ये बस?
अंकल, शीतलपुर और सुंदर नगर जाएगी।
हमका तो शीतलपुर जानो है। हाँ हाँ अंकल, आप बैठ जाओ।
बिटिया, और देखो, और कोनो कस्टमर है तो बस में बुलाई लो। ठीक अम्मा। सुंदरपुर शीतल नगर, सुंदरपुर शीतल नगर, आओ आओ। आंटी कहाँ जाना है? हमका सुंदर नगर जानो है।
हाँ हाँ आंटी, आओ बैठो।
सुंदर नगर सुंदर नगर, आओ आओ सुंदर नगर।
अरे सुंदर नगर तो हमका भी जानो है। हमका भी जानो है सुंदर नगर। चलिए चलिए, बैठ जाते हैं।
बस तो पूरा भर गया। अम्मा चलाओ।
बिटिया सबसे पैसा ले लियो, सुंदर नगर आने वालों है। ठीक अम्मा। आंटी पैसे दो। हाँ ये लो सुंदर नगर का एक रुपया।
आंटी एक रुपया नहीं, सौ रुपया है सुंदर नगर का भाड़ा।
का सौ रुपया? हमरो जमाने में तो एक रुपया में ही सुंदर नगर पहुंच जातो थे।
अरे तुम अपने जमाना को अपने पास रखो। बिटिया ये लो दो सीट का दो सौ रुपया।
बुढ़ापा आए गयो लेकिन फजूल खर्ची तुमरो ना ही गयो है। तुमरे यही लक्षण रहे ना तो एक दिन हम लोग कंगाल होकर रहेंगे।
भैया चलो और पैसेंजर से पैसे ले लेते हैं। अंकल पैसे दो।
हाँ यही लो बिटिया, बिटिया यही लियो हमरो पैसे।
ई लियो हमरो पैसे।
भैया आज तो अच्छा कमाई हुआ है।
बिटिया सारो पैसेंजर से पैसा ले लियो ना।
हाँ अम्मा।
आ गयो सुंदर नगर, चलियो उतरियो।
अम्मा आज तो बहुत अच्छा कमाई हुआ।
हाँ बिटिया अब चलियो घर चलतो हैं। आज तो थक गयो हैं, चलतो हैं अंदर। चिंकी बिटिया साड़ी का सेल लगो है, अम्मा को बताई देना।
साड़ी का सेल लगो है आंटी, आती हूँ अम्मा को बताकर। अम्मा पड़ोस वाली आंटी बता रही थी साड़ी का सेल लगा है।
का साड़ी का सेल लगो है? हमरो भी सबो साड़ी पुरानो हो गयो है, चलियो ले लेतो है चलकर।
हाँ चलो अम्मा। अम्मा और स्पीड चलाओ नहीं तो साड़ी का सेल खत्म हो जाएगा।
हाँ हाँ बिटिया चलातो है, हमरा बहुतो दिन का एक्सपीरियंस है स्कूटी चलायन का।
अरे अरे रोको रोको स्कूटी रोको।
का हो गयो इंस्पेक्टर साहब, काहे रोको हमरो स्कूटी?
आपका हेलमेट कहाँ है?
वो तो हम घर में रखो है संभाल कर।
भाभी जी हेलमेट पहनने के लिए होता है, घर पर संभाल के रखने के लिए नहीं। चालान कटेगा आपका। चलिए निकालिए पाँच हजार रुपया।
पाँच हजार रुपया हम साड़ी खरीदने के लिए लायो हैं, तुमका देनों के लिए नहीं, समझे? बड़े आए हमरे पैसे लेने वाले।
पैसे नहीं दोगी उतरिए स्कूटी से, स्कूटी ही रख लेते हैं।
स्कूटी रख लियो तो हम कैसे जाएंगे साड़ी खरीदने?
अम्मा वो रहा अंकल का बाइक, उसी से चलेंगे। हाँ ये ठीक है, हमरो स्कूटी संभाल कर रखियो, हम आतो हैं साड़ी खरीद कर।
अरे अरे ऐसे कैसे हम बाइक पर जाओगी? चलान का पैसा निकालियो और ले जाइयो अपना स्कूटी। भाभी जी आप यहाँ क्या कर रही हैं?
ये देखो हमरो स्कूटी रख लियो है पुलिस वालों ने।
बस इतनी सी बात भाभी जी, मैं आपको छोड़ देता हूँ आपको जहाँ जाना है। चिंटू उतर, आंटी को बैठने दे। नहीं मैं नहीं उतरूंगा, मुझे पिज्जा खाने जाना है।
तू पिज्जा खाने जा रहा है मोटे? अम्मा चलो ना, हम भी पिज्जा खाने चलते हैं। पिज्जा खाएगी बिटिया, चलियो।
कहाँ चल तो है, पहले हमने चलान का पैसा तो दे दो।
हाँ हाँ दे तो हैं। भाई साहब आपके पास पैसे हैं?
हाँ हाँ भाभी जी, हमारे पास बहुत तो पैसे हैं।
तो दे दीजिए पाँच हजार रुपया, मैं आपको बाद में दे दूंगी।
का? यही लो। हाँ अब ले जाइयो अपना स्कूटी।
उदास काहे होते हैं, चलिए मैं आपको आज पिज्जा खिलाती हूँ।
आप खिलाएंगी पिज्जा? चल चिंटू, आज मुफ्त का पिज्जा खाएंगे। आइए आइए भाभी जी बैठिए।
कुर्सी तो बहुत बढ़िया है, आ बिटिया बैठ। बच्चा लोग बताइयो काका खाओगे? अम्मा मैं पनीर पिज्जा खाऊंगी।
मैं तो सबसे बड़ा वाला पिज्जा लूंगा।
हाँ हाँ ले लेना बेटर।
हाँ मैम बोलिए, क्या क्या ऑर्डर करना है?
चार बड़ो वालो पिज्जो और साथ में कोल्ड ड्रिंक ले आओ।
यस मैम अभी लाता हूँ। ये लीजिए मैम आपका चार पिज्जा और कोल्ड ड्रिंक।
चलियो खाइयो सबो लोग मजे ले लेकर।
मैम ये लीजिए आपका बिल, दो हजार रुपया।
दो हजार? दिमाग लगाना पड़ेगा। अम्मा साड़ी का सेल खत्म हो जाएगा, चलो ना खरीदने। हाँ हाँ बिटिया चल तो है।
अरे भाभी जी कहाँ जा रही हैं, बिल तो देते जाइए।
कैसे आदमी हो, आपको अपने पैसे की पड़ी है, वहां हमरो साड़ी का सेल खत्म हो जाएगा, हम जा रहे हैं साड़ी खरीदने।
अरे भाभी जी सुनिए तो।